नमस्ते। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि जो भी बिहार में सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत विधवा पेंशन, विकलांग पेंशन या फिर जो विधवा पेंशन होता है वो लेते हैं, उनको जो है eKYC यानी कि जीवन प्रमाण पत्र बनवाना ज़रूरी है। नहीं बनवाते हैं तो उनका जो भी पेंशन आता है वो पेंशन रोक दिया जाएगा। ऐसे में मैंने आपको जानकारी दिया था कि इसका जो लास्ट डेट है वो जो है आई थिंक पंद्रह जनवरी 2022 तक रखा गया है। अब ऐसे में आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत पहले भी जीवन प्रमाण पत्र बनवाए थे और आपको हमने बताया था कि जो भी आपका जीवन प्रमाण पत्र होता है वो जो है एक सालों तक वैलिडिटी उसका चलता है। ऐसे में दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हैं कि हमारा जो है जीवन प्रमाण पत्र बनेगा कि नहीं बनेगा, किनका जो है लास्ट डेट घोषित किया गया है। मान लीजिए हमने जो है एक साल पहले बनवाया था और अभी जो है हमारा मतलब टाइम नहीं हुआ है, जैसे कि आठ महीने नौ महीने पहले हमने बनवाया था, अभी हमारा टाइम नहीं हुआ है और यहाँ पे लास्ट डेट घोषित हो गया है, तो आखिर हम कैसे बनवाएंगे, उस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए। साथ ही साथ आपको हम ये भी बताएंगे कि आपको कैसे चेक करना है कि आपका जो जीवन प्रमाण पत्र है वो बनवाने लायक है या नहीं है और कौन सा कंडीशन में बनवाने लायक है, वो भी आपको हम क्लियर करके बताएंगे। वीडियो आप शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा क्योंकि वीडियो जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में टाइप करना है easy to net dot com. इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि e Labharthi KYC online Bihar 2021 या फिर 22, इस बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक आर्टिकल ओपन हो जाएगा जो कि मेरे द्वारा लिखा गया है, कैसे जीवन प्रमाण पत्र बनाया जाता है, इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी, डेट क्या रखे गए हैं, सारा चीज़ जो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। तो नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 15 जनवरी 2022 तक जो है इसका डेट जो है रखा गया है। हालांकि इसको बढ़ाए भी जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। और बाकी सब जानकारी आपको हम बता ही रहे हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इम्पोर्टेंट लिंक सेक्शन है, इसके नीचे जो एक न्यू लिंक यहाँ पे दिया गया है उसके सामने क्लिक here का जो बटन है इस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी यहाँ पे e Labharthi का ऑफिशियल साइट है आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है, जहाँ से आप eKYC या फिर जीवन प्रमाण पत्र कहिए उसको बना सकते हैं। यहाँ पे आप सभी को पता ही है कि पहले जो है एक ही लिंक था, लेकिन यहाँ पे जो है दो लिंक जारी कर दिया गया है, जिसके माध्यम से किसी एक लिंक पर क्लिक करके सीएससी से लॉगिन करके आप जो है जीवन प्रमाण पत्र बना सकते हैं। चलिए हम एग्जाम्पल के तौर पे पहला ही लिंक पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है सीएससी से लॉगिन करने के लिए बोला जाता है, तो सिंपल सा इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपने जो भी सीएससी से लॉगिन किया होगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। ठीक है, नहीं लॉगिन किया होगा तो आपको जो है यूजर नेम पासवर्ड डालकर लॉगिन करना होगा। यहाँ पे हम सीएससी से पहले से लॉगिन किए हुए थे तो लॉगिन हो गया है।
यहाँ पे जो ऊपर वाला बटन दिए गए हैं बायोमेट्रिक फॉर e Labharthi पेंशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ पे पेंशनर का account number, Aadhaar number, beneficiary ID तीनों में से किसी एक डालकर जो है आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और उनका जो है केवाईसी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको हम दिखा देते हैं कि अगर आपका केवाईसी हो गया है और उसका एक साल का वैलिडिटी होता है तो किस तरह से दिखाएगा और लास्ट डेट जो है किस पे लागू होगा वो आपको हम तो क्लियर करके बताएंगे ही। तो चलिए एक अकाउंट नंबर या फिर आधार नंबर हम ले लेते हैं। यहाँ पे आधार नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं और आधार नंबर को यहाँ पे डाल देते हैं और सर्च के बटन पर क्लिक करते हैं। अब जैसे ही यहाँ पे लाभार्थी का जो आधार नंबर है या फिर कोई भी डिटेल्स है डालकर सर्च करेंगे तो आपके सामने अगर इस तरह का इंटरफेस आ रहा है तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो इनका डेमोग्राफी ऑथेंटिकेशन है वो जो है यहाँ पे कंप्लीट हो गया है और साथ ही साथ यहाँ पे जो बाय ऑथेंटिकेशन है वो भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, यानी कि इनका जो जानकारी है वो भी यहाँ पे वेरीफाई हो गया है और साथ ही साथ इनका जो अंगूठा है वो भी यहाँ पे लग गया है। अब दोस्तों आपको हम बता दें कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो भी आपका ऑथेंटिकेशन डेट है, मतलब कि जब भी आपने जीवन प्रमाण पत्र बनाया होगा उससे जो है एक सालों तक आपका जो है जीवन प्रमाण पत्र चलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सोलह दो दो हज़ार इक्कीस को जो है इनका बना था और सोलह दो दो हज़ार बाईस तक जो है इनका यहाँ पे जीवन प्रमाण पत्र चलेगा। अब यहाँ पे इनका जो है जीवन प्रमाण पत्र बनवाने की कोई आवश्यकता नहीं है पंद्रह जनवरी 2022 से पहले, ठीक है, क्योंकि इनका जो है सोलह फरवरी 2022 से पहले यहाँ पे eKYC होगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डाटा ही नहीं आएगा तो आप कैसे eKYC करेंगे। तो साफ साफ समझ लीजिए कि मतलब इस तरह का अगर आपका कंडीशन है तो आपका जो मतलब डेट है, मतलब जो भी लास्ट डेट घोषित किए गए हैं उससे मतलब नहीं है, अपनी इधर रहिए, आपके पैसे आएंगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा जहाँ तक मैं समझता हूँ। लेकिन दूसरा जो कंडीशन है वो कंडीशन आपको हम चेक करके दिखाते हैं कि वो कंडीशन जो है पंद्रह जनवरी 2022 का जो लास्ट डेट घोषित किया गया है उस पर लागू होगा। हालांकि इसका जो है डेट बढ़ाए जाएंगे जहां तक मैं समझता हूं, क्योंकि कई बार डेट बढ़ाए जा चुके हैं और भी बढ़ाए जा सकते हैं जहां तक मुझे लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से आप चेक कर लेंगे। यहाँ पे मान लीजिए जो आपका बाय ऑथेंटिकेशन स्टेटस है, अगर यहाँ पे ऑथेंटिकेट दिखा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो है केवाईसी कंप्लीट है, सोलह दो दो हज़ार बाईस तक चलेगा, उसके बाद से आपको केवाईसी करना पड़ेगा। अब चलिए यहाँ पे दूसरे हम किसी लाभार्थी का ले लेते हैं और देखते हैं कि उनके में किस तरह से दिखा रहा है। तो यहाँ पे मैंने दूसरे किसी लाभार्थी का अकाउंट नंबर डाल दिया है, सर्च के बटन पर क्लिक करते हैं। अब देख सकते हैं कि दूसरे किसी का यहाँ पे हम डाले हुए हैं तो इनका जो है डाटा इस तरह से खुल के आ रहा है। अब यहाँ पे एक बात समझ लीजिए कि जो भी 15 जनवरी 2022 लास्ट डेट रखे गए हैं या फिर जो भी डेट रखे गए हैं, ठीक है, तो उस डेट से पहले जो है इनका केवाईसी करना पड़ेगा, नहीं करते हैं तो इनका पैसा आना पूरी तरह से बंद हो जाएगा। साथ ही साथ अगर डेट बढ़ जाता है तो अलग बात है, लेकिन अभी जो डेट रखे गए हैं उससे पहले जो इनका केवाईसी आपको करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो है केवाईसी के लिए मांग रहा है। अब केवाईसी करने में बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे गड़बड़ी करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो भी उनके पेंशन में नाम लिखा गया है, जैसे कि पेंशन उनका पास हुआ है तो वो नाम तो यहाँ पर रहता है। उसके बाद उनके अकाउंट पर क्या नाम है, कई लोग बोलते हैं कि ज्वाइंट अकाउंट पर पैसे नहीं जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ज्वाइंट अकाउंट ही लगाए गए हैं, ज्वाइंट अकाउंट में पैसे जाते हैं।
उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, जो भी पेंशनर आपके पास केवाईसी कराने के लिए आया है उसके आधार पे क्या नाम है, स्पेलिंग मैच कराकर जो है आपको यहाँ पर नाम लिखना पड़ेगा। थोड़ा सा भी मिस्टेक करेंगे तो आपका जो है डेमोग्राफी ऑथेंटिकेशन नहीं हो पाएगा। उसके बाद आधार नंबर क्या है वो आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि केवल जो है ईयर ऑफ बर्थ मांग रहा है, यानी कि इनका जो जन्म हुआ है वो कौन सा सन में हुआ है। पूरा आपको डेट ऑफ बर्थ डालने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ से आप इसको हटा सकते हैं। आधार पर देख लीजिएगा कि इनका जो है ईयर ऑफ बर्थ क्या है वही आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर और यहाँ पे जो है वार्ड आपको सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका वार्ड आता है आप सेलेक्ट करिए। उसके बाद यहाँ पे लिंक वन पे आपको रहने देना है और डेमोग्राफी ऑथेंटिकेशन करना है। तो यहाँ पे क्या होगा कि इनका जो डेमोग्राफी है वो जो है ऑथेंटिकेशन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इनका जो है बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन आपको करना होगा। उसके बाद पेमेंट करके आप जो है यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आपका दिखा रहा है तो इस, इस पे जो है आपका 15 जनवरी 2022 से पहले जो है अपना यहाँ पे केवाईसी करना होगा, नहीं तो पेमेंट रुक जाएगा। जैसे कि आपने देखा कि मैंने यहाँ पे क्लियर करके बता दिया कि कौन सा कंडीशन में आपको केवाईसी करने की आवश्यकता है और कौन सा कंडीशन में आपको केवाईसी करने की आवश्यकता नहीं है। साथ ही साथ जो लास्ट डेट रखे गए हैं वो कौन सा कंडीशन में अप्लाई होता है मैंने आपको क्लियर करके बता दिया है। अब इसके रिगार्डिंग आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, रिप्लाई करने की हम कोशिश करेंगे। साथ ही साथ आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो मुझसे भी ज़्यादा जानकारी रखते हैं, क्योंकि आप, आप लोग के पास जो है कई सारे के यहाँ पे केस आते हैं जो आप डेली जो है बहुत सारे लोग कई केवाईसी करते हैं। तो आपके मन में किसी भी तरह का इस वीडियो के रिगार्डिंग सजेशन है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके सजेशन दे सकते हैं और जानकारी दे सकते हैं, जिसके माध्यम से हमें भी कुछ सीखने को मिलेगा। क्योंकि देखिए हम हर चीज़ हम जानकारी नहीं रखते हैं, आप लोग भी जानकारी अच्छे खासे रखते हैं तो आप हमें बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।